हड्डियों में दर्द, कब्ज, लीवर खराब, आँखों की रोशनी, खून की कमी को दूर करती है सिर्फ यह एक चीज। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, पपीता एक ऐसा फल है जिसको कच्चा या पकाकर भी खाया जाता है। पपीता हमारे स्वास्थ्य और त्वचा में सुधार लाने के लिए बेहतरीन फल है। इसमें vitamin A, C, niacin, magnesium, potassium, carotene, प्राकृतिक फाइबर और प्रोटीन जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके बीज और पत्तियों का भी औषधीय इस्तेमाल किया जाता है। इसके बीज में मैग्नीशियम, प्रोटीन, कैल्शियम और फास्फोरस आदि गुण पाए जाते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और विषाक्तता को दूर करने वाले प्रभाव भी नजर आते हैं। इसके जीवाणुरोधी बीज को भी आप निकाल कर खा सकते हैं। पपीते के नियमित प्रयोग से आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। आइए इस वीडियो के माध्यम से हम पपीता खाने के फायदों को जानें और इस विषय में हम अपनी और भी जानकारी बढ़ा सकें। पहला फायदा है त्वचा के लिए। त्वचा की सेहत के लिए पपीते में कई तत्व उपलब्ध हैं। इसे खाने के अलावा इसका प्रयोग फेस पैक के रूप में भी किया जा सकता है। इसमें रोम छिद्र खुलते हैं और मुहासे भी दूर होते हैं। इसमें मृत कोशिकाओं को हटाने का भी गुण होता है, जिससे कि हमारी त्वचा में निखार आता है। अगला है कैंसर के उपचार में। पपीता में पाए जाने वाला lycopene, carotenoid, antioxidant, beta cryptoxanthin और बीटा कैरोटीन आदि तत्व कैंसर को दूर करने में काफ़ी सहायक होते हैं। इसमें कुछ ऐसे तत्व भी पाए जाते हैं जो कैंसर की कोशिकाओं को नष्ट करने में आपकी बहुत मदद करते हैं। अगला है प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में। पपीता में मौजूद विटामिन सी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को बढ़ाने में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट, प्रोटीन, विटामिन ए और ई भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ये सभी हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करने में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान करते हैं। अगला है हृदय रोग में। पपीता में पाया जाने वाला विटामिन ए, सी और ई प्रचुर मात्रा में होता है। यही नहीं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर भी खूब पाया जाता है। फाइबर कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने का काम करता है। ये सभी तत्व मिलकर हृदय की तमाम खतरों से बचाने में मदद करते हैं। अगला है बालों के लिए। इसमें भरपूर मात्रा में पाए जाने वाले खनिज, एंजाइम और विटामिन्स बालों के वृद्धि और विकास के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं।
पपीते के पत्ते का अर्क कंडीशनर के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। पपीते का नियमित सेवन बालों की सेहत के लिए बहुत ही आवश्यक है। अगला है रक्तचाप को नियंत्रित करने में। पपीते में मौजूद पोटेशियम हमारे शरीर में सोडियम के प्रभाव को कम करके रक्तचाप के स्तर को बनाए रखता है। उच्च रक्तचाप से पीड़ित व्यक्ति यदि नियमित रूप से पपीते का सेवन करे तो उसे काफ़ी लाभ मिल सकता है। अगला है पाचन में। पपीता में भरपूर मात्रा में पाए जाने वाला पपेन नाम का एंजाइम पाचन क्रिया को उत्तेजित करने का काम करता है। इसके अलावा इसमें घुलनशील fibre, beta carotene, vitamin E और फोलेट आदि कब्ज को रोकने और बड़ी आंत के कैंसर के खतरे को कम करने में बहुत ही योगदान करते हैं। अगला है वज़न कम करने में। वज़न कम करने वाले लोगों को पपीता का काफ़ी लाभ मिल सकता है, क्योंकि इसमें फाइबर, विटामिन सी, फोलेट और पोटेशियम आदि पाए जाते हैं। इसमें पाया जाने वाला पपेन एंजाइम तो पाचन में सहायता करता ही है, साथ ही साथ आपकी पाचन क्रिया को भी आसान कर देता है। दरअसल पपीता में कोलेस्ट्रॉल और वसा न के बराबर पाया जाता है, जिससे कि वज़न कम करने में बहुत मदद मिलती है। अगला है जोड़ों के दर्द में। गठिया, जिससे कि जोड़ों में दर्द होता है, इसमें भी पपीता के फ़ायदे नज़र आते हैं। इसमें पाया जाने वाला एंटी इन्फ्लेमेटरी एंजाइम जैसे कि पपेन और चैमोपेन संधिशोथ यानी कि घुटने की जो सूजन होती है उसको कम करने में काफ़ी अहम भूमिका निभाते हैं। पपीता सूजन में बहुत ही लाभकारी होता है। अगला है आँखों के लिए। आँखों की सेहत के लिए पपीता में विटामिन ए, सी और ई पाया जाता है। इसके अलावा नील प्रकाश से रक्षा करने के लिए इसमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो रेटिना को नुकसान होने से बचाते हैं और मोतियाबिंद के खिलाफ भी लड़ते हैं और पोटेशियम आदि पाए जाते हैं। इसमें पाया जाने वाला पपेन एंजाइम तो पाचन में सहायता करता ही है, साथ ही साथ आपकी पाचन क्रिया को भी आसान कर देता है। दरअसल पपीता में कोलेस्ट्रॉल और वसा न के बराबर पाया जाता है, जिससे कि वज़न कम करने में बहुत मदद मिलती है। अगला है जोड़ों के दर्द में। गठिया, जिससे कि जोड़ों में दर्द होता है, इसमें भी पपीता के फ़ायदे नज़र आते हैं। इसमें पाया जाने वाला एंटी इन्फ्लेमेटरी एंजाइम जैसे कि पपेन और चैमोपेन संधिशोथ यानी कि घुटने की जो सूजन होती है उसको कम करने में काफ़ी अहम भूमिका निभाते हैं। पपीता सूजन में बहुत ही लाभकारी होता है। अगला है आँखों के लिए। आँखों की सेहत के लिए पपीता में विटामिन ए, सी और ई पाया जाता है। इसके अलावा नील प्रकाश से रक्षा करने के लिए इसमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो रेटिना को नुकसान होने से बचाते हैं और मोतियाबिंद के खिलाफ भी लड़ते हैं और ई पाया जाता है। इसके अलावा नील प्रकाश से रक्षा करने के लिए इसमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो रेटिना को नुकसान होने से बचाते हैं और मोतियाबिंद के खिलाफ भी लड़ते हैं और मोतियाबिंद के खिलाफ भी लड़ते हैं।